गाइस मुझे एक ही टाइप का काफ़ी कमेंट देखने को मिल रहा था, जैसे आदित्य राज, इनका कहना है कि सर रैबिट के नाखून काट सकते हैं। और कमल सोनी, इनका कहना है कि भैया हमारे पास रैबिट है, उसके nails बहुत बढ़ रहा है, पकड़ने पर हाथ पर सुई की तरह चुभता है, क्या करें, प्लीज प्लीज रिप्लाई मी भैया। तो गाइस आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ कम्प्लीटली देखने और जानने वाले हैं कि क्या खरगोश के बढ़े हुए नाखून हम खुद से ही अपने घर पर काट सकते हैं या नहीं, और अगर काटेंगे तो कैसे, और khargosh ke nakhun काटने के क्या फायदे हैं, क्या नुकसान। तो गाइज अगर आपके पास भी खरगोश है और आप भी अपने खरगोश से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, जिससे आप भी अपने रैबिट के बढ़े हुए नाखून को इजी तरीके से कट कर सके, उसे मैनेज कर सके, या फिर कैसे उन्हें काटना है या कैसे मैनेज करना है पूरी तरीके से जान सके। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं R K pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज मैं खरगोश से संबंधित वीडियोज ही बनाता हूं और आपको हमेशा यहाँ आपके रैबिट के बारे में कुछ न कुछ नई जानकारी देखने और सीखने को जरूर मिलेगी। तो चलिए गाइज ज्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइस सबसे पहले तो हम कुछ जरूरी चीजों को जान लेते हैं, जैसे khargosh ke nakhun लगातार या बार बार बढ़ने क्यों लग जाते हैं। तो गाइस khargosh ke nakhun बढ़ने के काफी सारे रीजन होते हैं, जैसे जो रैबिट अच्छे तरीके से खाना पीना करता है और उसकी ग्रोथ और हेल्थ अच्छी होती है, उसके nails भी अच्छे तरीके से ग्रोथ करने लगते हैं। और गाइस जिन रैबिट को किसी ऐसी जगह पर रखा जाता है जहाँ वो मिट्टी वगैरह की खुदाई नहीं कर पाते हैं या अपने नाखून को घिस नहीं पाते हैं, वहाँ भी उनके नाखून तेजी के साथ बढ़ने लगते हैं। और गाइस जो खरगोश हमेशा मिट्टी पर या खुले में रहते हैं वो अक्सर जमीन खोदने की कोशिश करते हैं और जब उनको लगता है कि उनके नाखून बढ़ रहे हैं तब खुदाई करके वो अपने नाखून को कंट्रोल कर लेते हैं, मैनेज कर लेते हैं। बट बहुत सारे रैबिट के नाखून अक्सर ऑलवेज बढ़ते ही रहते हैं, जिन्हें काटना काफी जरूरी होता है। और गाइस एक खास बात, अगर आप खुद से अपने रैबिट का नाखून काटना चाहते हैं तब सबसे पहले तो आप इस बात की जानकारी रखें कि जैसे इंसान के हाथों के नाखून बढ़े हुए होने पर हम उन्हें काट सकते हैं, बट ज़्यादा हो जाने पर ब्लड वगैरह निकलने लगता है। उसी तरीके से khargosh ke nakhun के जो बढ़े हुए पार्ट होते हैं उसे कम से कम मात्रा में काटने की कोशिश करें। बस इतना ही काटें कि जितने से रैबिट का पंजा अच्छे से जमीन पर रखा जा सके और आपके गोद में उठाने पर ना चुभे। बाकी आप khargosh ke nakhun ना ही काटेंगे तो ज़्यादा बेटर रहे, क्योंकि गाइज मुझे काफ़ी कमेंट आया हुआ था कि सर मैंने अपने खरगोश का नाखून काट दिया, उसका ब्लड निकल रहा है, क्या करें। तो देखिए जब खरगोश का नाखून ज़्यादा कट जाएगा और उसका ब्लड निकलने लगेगा तब खरगोश को काफ़ी दिक्कत होगी और आप वहाँ पट्टी वगैरह बांधेंगे तब भी खरगोश उसे इधर उधर खरोचे मारकर खोल देंगे, फिर आपकी प्रॉब्लम बढ़ती चली जाएगी। इसलिए गाइस जहाँ तक हो सके सबसे पहले तो आप अपने खरगोश के नाखून ना ही काटे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बट अगर काटने की ही कोशिश करनी है तो बहुत सावधानी और खरगोश के लाल भाग की सेफ्टी का ध्यान रखते हुए ही काटें, जैसा कि गाइज आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। और गाइज अगर आपके पास जानकारी नहीं है रैबिट के नाखून काटने की तो आप ना ही काटे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। आप किसी रैबिट एक्सपर्ट की सहायता से अपने khargosh ke nakhun कटवा लीजिए, या आप वेट डॉक्टर के पास भी ले जाकर अपने रैबिट के nails को कट करवा सकते हैं। क्योंकि आप कभी भी अगर अपने रैबिट के nails को काटेंगे और उसका अगर लाल वाला भाग कट गया तब आपके रैबिट के नाखून से ब्लड काफ़ी ज़्यादा गिरता रहेगा और बंद नहीं होगा, क्योंकि आप उसे गोद में जब तक उठाकर रखेंगे, पकड़ के रखेंगे, तब तक ब्लड बंद रहेगा। फिर जब रैबिट मिट्टी पर जाएगा, दौड़ेगा, उछले कूदेगा, तब फिर से उसका ब्लड निकलना स्टार्ट हो जाएगा और आप वहाँ पट्टी या मरहम वगैरह भी नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि रैबिट उसे भी चाटते रहते हैं। बाकी गाइज मैं आप लोगों को क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, शायद आप अच्छी तरीके से समझ भी गए होंगे। गाइज मेरे कहने का मतलब है कि अगर आपके पास जानकारी नहीं है तो आप भूल कर भी अपने रैबिट के नाखून ना काटें, और अगर काटे भी तो बहुत ज़्यादा ना काटें, खुद से ही लाल पार्ट से बहुत ज़्यादा दूरी बनाकर ही काटने की कोशिश करें। और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए गाइज मिलते हैं खरगोश से संबंधित किसी और नई वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।